हेलो फ्रेंड वेलकम पेक तो माई यूट्यूब चैनल इंजिनिंग प्रेट को आज हम डिस्कस करेगी जैसे आपको कोई सोफ्टेयर को अगर आपको इसको ब्लोग करना है कि वो इंटरनेट के साथ जाए वो कनेक्ट ना हो सके तो हम कैसे कर सकते हैं उसको आप यहां से सर्च में जाएए और लिखिए विंडोज फायर्वाल ठीक है इसको आपने स्लेक्ट किया इसको आप स्लेक्ट कर लीजिए यहां से आप आ जाएए एडवांस सेटिंग के अंदर ओनद विखिः एडवांस सेटिंग यहां से आउटमस रूस पर क्लिक केजिए जर अपर प्रोग्राम कोई सेट रहे और नेक्स्ट क्लीक कीजिए उसके बाद यहां से browz कर लीजिए और जिस भी सोफ्टर को आप चाते हैं कि हुँव इंटरनेट के साथ का जब्वों तो मैं यहां से ले लेता हूँ, प्रोग्राम फाइल का मतलब होता है, जिसमें 64-bit के software install है, प्रोग्राम फाइल x66 का मतलब है, जिसके अंदर 32-bit के software जे वो install है, तो यहां से मैं कोई एक software ले लेता हूँ, जैसे, मेरे को जैसे e-tab मेरे को करना है, e-tab में मैं यहां से application का मैंने select किया, e-tab अली open किया, तो इसको मैं next कर दिया, और यहां पर block the connection रखना है, आपने next पे click किया, नाम में, जो मैं नाम दूँगा, वही मेरा यहां बहार जाओ, इधर show करेगा, तो मैं यहां पर नाम दे जाता हूँ, e-tabs, ठीक है, description में आप कुछ भी लिख दीजिए, यहां से finish किजिए, तो यहां से आप advanced setting में जाकर कि आप उसको check कर सकते हैं, अगर आपको इसको वापस से अंब्लोग करना है, तो आप इसको select कीजिए, यहां से आप इसको delete कर सकते हैं, ठीक है, thank you.